प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, astro Tak, नो your fate.
नमस्कार, मैं हूं अर्पिता आर्य। भाग्य चक्र में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज जानेंगे क्या है सावन के महीने का महत्व और इस बार सावन दो महीने का क्यों रहने वाला है। इस पर विशेष चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पंडित Shailendra Pandey जी। पंडित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार।
तो सब, सबसे पहले ये जानते हैं कि सावन के महीने की महिमा क्या है पंडित जी।
अर्पिता, हिंदू धर्म में जितने भी महीने हैं, हर महीने का अपना एक महत्व है और उसमें सावन के महीने को हमारी परंपरा में बहुत ज़्यादा पवित्र मानते हैं।
जी।
अगर हम सावन महीने की महिमा की बात करें तो ये हिंदुओं के पवित्र चातुर्मास में से एक माना जाता है। चातुर्मास के चार महीने होते हैं, सावन, भाद्रपद, आश्विन और कार्तिक। उसमें एक महीना सावन का है, पवित्र चातुर्मास है। इस महीने का संबंध पूर्ण रूप से भगवान शिव से माना जाता है। इसी महीने में ऐसा मानते हैं कि समुद्र मंथन हुआ था और समुद्र मंथन से जब विष निकला तो भगवान शिव ने उस विष का पान किया था। विष का पान करने के बाद, विष को पीने के बाद उस उग्र विष के प्रभाव को शांत करने के लिए भक्त इस महीने में भगवान शिव को जल अर्पित करते हैं। आप पूरे साल भगवान शिव की पूजा करिए, उसका जो फल मिलेगा वो फल केवल सावन में पूजा करके पाया जा सकता है। तपस्या के लिए, साधना के लिए और वरदान की प्राप्ति करने के लिए ये महीना विशेष शुभ माना जाता है। और इस बार सावन का महीना लगभग दो महीने तक है। नॉर्मली सावन का महीना एक महीने ही रहता है, 28-30 दिनों का। इस बार सावन का महीना पूरे पूरे दो महीने तक रहेगा। 4 जुलाई से आरंभ होगा और 31 अगस्त तक सावन का महीना बना रहेगा। यानी आपके पास लंबा मौका होगा, लंबा समय होगा जब आप भगवान शिव को प्रसन्न कर पाएंगे और भगवान शिव से वरदान पा सकेंगे।
इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है, पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढना आसान। प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, astro Tak, नो your fate.
पंडित जी, अब जरा ये समझाइए कि इस बार सावन दो बार क्यों आ रहा है?
उसका कारण ये है अर्पिता कि जो भारतीय कैलेंडर होते हैं वो सूर्य और चंद्रमा की गति पर चलते हैं।
जी।
जैसे नॉर्मली क्या होता है कि हर साल में छः घंटे ज़्यादा होते हैं तो हर चौथा साल लीप ईयर हो जाता है। उसी तरह से हिंदू पंचांगों में सूर्य और चंद्रमा के बीच का जो 11 दिन का अंतर होता है वो हर तीसरे साल में एक महीना बढ़ा देता है। इस बार वो एक महीना जो बढ़ गया है वो बढ़ गया है सावन के महीने में। इस बार सामान्य सावन के साथ अधिक मास का संयोग बन गया है, यानी एक महीना ज्यादा इस बार सावन रहेगा। इसीलिए सावन के महीने में एक महीने और अधिक मास भी रहेगा। अधिक मास को पहले बहुत अधिक अशुभ माना जाता था, बाद में भगवान विष्णु ने कहा कि इस महीने को मैं अपना नाम देता हूं। तब से अधिक मास का नाम पुरुषोत्तम मास हो गया और इस मास में भगवान विष्णु के सारे गुण पाए जाते हैं, इसलिए अधिक मास में धर्म कार्यों के उत्तम परिणाम प्राप्त होते हैं। अब सावन का महीना है, उसमें पूजा होती है भगवान शिव की और अधिक मास में पूजा होती है भगवान विष्णु की। तो इस बार के सावन के महीने में भगवान विष्णु की पूजा भी होगी, जो सामान्यतः नहीं होती है, लेकिन इस बार अधिक मास होने से भगवान विष्णु की पूजा भी होगी और सावन में तो भगवान शिव की पूजा होती ही है, उनकी भी पूजा होगी। और इस बार सावन में जो एक महीने का एक्स्ट्रा महीना है, जो एक महीने का अधिक मास है, वो 18 जुलाई से 16 अगस्त तक रहेगा। तो 18 जुलाई से लेकर के 16 अगस्त तक का समय अधिक मास का समय होगा, जिसमें भगवान शिव की पूजा तो देखिए होगी ही, उसमें भगवान विष्णु की पूजा भी अवश्य होगी।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए एस्ट्रो तक ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट Astrologer से।